Hello and welcome back to our channel Courseology Hub. मैं आपका मेंटर Sindhu Jha. तो आज हम लेकर के आ गए हैं ज्योग्राफी का फर्स्ट लेसन का पार्ट टू। जिन लोगों ने भी अभी तक पार्ट वन नहीं देखा है वो पहले जा कर के पार्ट वन देख लें, उसके बाद पार्ट टू देखें। तो जिन लोगों ने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो फटक फटाफट से जो रेड कलर का बेल आइकन लगा हुआ है उसके ऊपर जा कर के प्रेस करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। और अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो इसको आप सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जैसे फेसबुक, व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम इत्यादि पर ज़रूर शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। तो चलिए साथियों, ज़्यादा देर ना करते हुए आज का कंटेंट स्टार्ट करते हैं। तो आज का लेसन है लेसन नंबर वन का पार्ट टू, सौर मंडल में हमारी पृथ्वी, भूगोल, पृथ्वी हमारा आवास। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। खगोल शास्त्री कौन थे? एक से लेकर के 25 तक क्वेश्चन पार्ट वन में कराए गए हैं। आज 26 से आगे जितना भी हो पाएगा वो आपको कराया जाएगा। खगोल शास्त्री कौन थे? तो इसका उत्तर हो जाएगा खगोलीय पिंड वह उनकी गति के संबंध का अध्ययन करने वालों को खगोल शास्त्री कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आर्यभट्ट कौन थे? वह किस क्षेत्र से संबंधित थे? बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, कई बार सीटेट के अंदर आ चुका है। आर्यभट्ट एक खगोल शास्त्री थे, वह पृथ्वी विज्ञान से संबंधित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सौर परिवार का मुखिया किसको कहा जाता है? सूर्य को सौर परिवार का मुखिया कहा जाता है क्योंकि सभी ग्रह इससे ऊष्मा और प्रकाश प्राप्त करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले मैं आपको एक छोटी सी बात बोलना चाहता हूं कि आप मेरे वीडियो को देखते देखते इसके साथ साथ आप एनसीईआरटी की कक्षा छः से लेकर के छः, सात, आठ जो साइंस बैकग्राउंड के हैं वो मैथ साइंस पढ़ें, जो सोशल साइंस बैकग्राउंड के हैं वो सोशल साइंस में भूगोल, पॉलिटिकल साइंस और इतिहास की पुस्तकों को ज़रूर पढ़ें और मेरे वीडियो को ध्यान से देखें और सारे क्वेश्चंस को बनाएं। और मैं ये दावा करता हूं कि एक भी क्वेश्चन, जी हाँ, एक भी क्वेश्चन आपका एनसीईआरटी बेस्ड जो क्वेश्चन आते हैं 40 मार्क्स के, 20 मार्क्स की पैडोलॉजी भी आपको कराई जाएगी, लेकिन जो 40 मार्क्स का एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, एक भी क्वेश्चन इससे बाहर आ जाए तो आप कह देना एक क्वेश्चन बाहर नहीं आएगा दोस्तों, क्योंकि मैंने 100 प्लस बच्चों को सीटेट पास करवाया है। यस, 100 प्लस बच्चों को आप कहेंगे तो आपको बहुत सारे हमारे सब्सक्राइबर देख भी रहे होंगे इसको, ठीक है। तो जो मेरे स्टूडेंट पास्ट में रह चुके हैं, लेकिन आपको मैं बता सकता हूँ कि इतना एक्सपीरियंस फुल मैं अपनी बड़ाई नहीं मार रहा हूँ, लेकिन इतना मैंने बच्चों को क्लियर कराया है। तो आप बस इतना पढ़िए जितना मैं बता रहा हूँ। अगर आपका सीटेट क्लियर ना हो जाए इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से तो आप बोलिएगा। बस आपको करना क्या है, फ़िलहाल मेरे वीडियोस को देखना है रिपीट करके बार बार लगातार, और एनसीईआरटी की कक्षा छः सात आठ की जो सोशल साइंस के हैं वो हिस्ट्री, भूगोल और ज्योग्राफी की बुक्स पढ़ें अच्छे तरीके से, एकदम अंडरलाइन करके एक एक चीज़ को। और जो मैथ्स बैकग्राउंड के हैं वो मैथ्स और साइंस की बुक को ज़रूर पढ़ें, ठीक है। तो इतना आप करिए। और जो मेरी अभी टिप्स की वीडियो आने वाली है कि किन टिप्स को आपको फॉलो करना है सीटेट एग्जाम को पास करने के लिए, उसको आप देखिए और उसको आप फॉलो करिए, आपका एग्ज़ाम बहुत आराम से क्लियर हो जाएगा, ये मेरा वादा है आपसे। चलिए आगे बढ़ते हैं। सौर मंडल के अंदर कौन-कौन स्थित है? सूर्य आठ ग्रह, जी हाँ, सूर्य आठ ग्रह, उपग्रह तथा कुछ खगोलीय पिंड जैसे शोध ग्रह, एक उल्का पिंड मिलकर सौर मंडल का निर्माण करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। सौर मंडल के केंद्र में कौन स्थित है? सूर्य सौर मंडल के केंद्र में स्थित है। यह पृथ्वी से लगभग 15 करोड़ किलोमीटर दूर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सौर मंडल के ऊष्मा और ऊर्जा का क्या केंद्र है? सूर्य के द्वारा संपूर्ण सौर मंडल को ऊष्मा और ऊर्जा प्रदान की जाती है। सूर्य के द्वारा संपूर्ण सौर मंडल को ऊष्मा एवं ऊर्जा प्रदान की जाती है। आप देख रहे होंगे अभी छठी क्लास का लेसन चल रहा है, इसीलिए क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा आपको इजी लग रहा होगा, लेकिन जैसे जैसे हम सातवीं और आठवीं की ओर बढ़ेंगे तो आपको क्वेश्चन का लेवल और टफ और टफ दिखता प्रतीत होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। सौर मंडल में कुल कितने ग्रह हैं? तो सौर मंडल में कुल आठ ग्रहों की संख्या है। कितने ग्रह हैं? आठ ग्रह, एट। सौर मंडल का पथ किस प्रकार का है? तो सौर मंडल का पथ दीर्घवृत्ताकार है। दीर्घवृत्ताकार, याद रखिएगा ये वर्ड कैसा है, दीर्घवृत्ताकार, दीर्घवृत्ताकार। चलिए आगे बढ़ते हैं।
सूर्य के सबसे नज़दीक का ग्रह कौन सा है? तो सूर्य के सबसे नज़दीक का ग्रह बुध है। इसे सूर्य की परिक्रमा करने में अट्ठासी दिन का समय लगता है। ठीक है, अट्ठासी दिन का समय इसको लगता है। सबसे नज़दीक कौन सा ग्रह है? तो बुध है। तो अगर आपको हमारा पढ़ाया हुआ कंटेंट अच्छा लगता है, आपको लग रहा है कि यहाँ पर सही मेहनत की जा रही है और बच्चों को अच्छा कंटेंट दिया जा रहा है और समाज को एक सही दिशा दी जा रही है, तो आप भी हमें प्रोत्साहन कर सकते हैं। प्रोत्साहन करने का एक सिंपल सा तरीका है, हमारे वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल के लिंक को आप जहाँ भी पॉसिबल हो, फेसबुक के ऊपर, इंस्टाग्राम के ऊपर, आप जिस भी ग्रुप से जुड़े हुए हैं, व्हाट्सअप ग्रुप से, फेसबुक ग्रुप से, उस ग्रुप में आपने हमारे चैनल के लिंक को पोस्ट करिए। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसके साथ जोड़िए ताकि हमें भी उत्साहवर्धन होता रहे और हम आपके लिए इसी तरह से मेहनत करते रहें। चलिए आगे बढ़ते हैं। पृथ्वी का जुड़वा ग्रह किसे माना जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पृथ्वी का जुड़वा ग्रह किसे माना जाता है? पृथ्वी का जुड़वा ग्रह शुक्र को माना जाता है। इसे पृथ्वी की बहन भी कहते हैं। याद रखिएगा, सिस्टर भी कहा जाता है इसको पृथ्वी का, क्योंकि ये आकार और आकृति के हिसाब से पृथ्वी जैसी है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। किस ग्रह का आकार आकृति पृथ्वी के समान है? शुक्र ग्रह का आकार आकृति पृथ्वी के समान है। इसे पृथ्वी की भागिनी भी कहा जाता है। भागिनी का अर्थ होता है बहन। याद रखिएगा, जो बहन का पर्यायवाची होता है वो भागिनी भी होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। किस बैठक में सिरस और प्लेटो ग्रह को बोने ग्रह की संज्ञा दी गई थी? तो किसमें दी गई थी? खगोलीय संगठन ने अपनी बैठक अगस्त 2006 में यह निर्णय लिया कि सिरस और प्लेटो ग्रह को बोने ग्रह की संज्ञा दी जाती है। ठीक है, अगस्त 2006 में खगोलीय संगठन ने। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो आप लाइक कर सकते हैं। मैं देखता हूँ, देखते तो बहुत लोग हैं लेकिन लाइक बहुत कम लोग करते हैं। आप या तो लाइक करिए या आपके कुछ एडवाइस हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में भी हमें बता सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। बोने ग्रह की संज्ञा किन ग्रहों को दी गई है? तो बोने ग्रह की संज्ञा किसको दी गई है? प्लेटो और सिरस को। 2006 में मीटिंग हुआ था, उसमें यह फैसला लिया गया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। धरती पर सूर्य के प्रकाश को आने में कितना समय लगता है? प्रकाश गति की लगभग तीन हजार माफ़ करिए दोस्तों, 30 लाख किलोमीटर सेकंड की दर से 8 मिनट का समय लगता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चंद्रमा पर सर्वप्रथम कौन गया था? चंद्रमा पर सर्वप्रथम कौन गया था? तो नील आर्मस्ट्रॉन्ग 29 जुलाई 1969 को, 29 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को नील आर्मस्ट्रॉन्ग चंद्रमा पर उन्होंने अपना कदम रखा था और ये पहले ऐसे आदमी थे जो जो कि चंद्रमा पर पहुँचे थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। उपग्रह क्या होता है? एक होता है ग्रह, एक होता है उपग्रह। तो चलिए समझते हैं ग्रह के बारे में। पहले वीडियो में इसके पार्ट फर्स्ट में आपको समझाया गया था ग्रह को क्या होता है, जिसके पास अपनी ऊष्मा और प्रकाश नहीं होता है। और तारा क्या होता है, जिसके पास अपनी ऊष्मा और प्रकाश होता है। और ग्रह हमेशा ऊष्मा और प्रकाश के लिए तारे के ऊपर निर्भर रहता है। जैसे कि हमारे सौरमंडल में जितने ग्रह हैं वो सूर्य नाम के तारे के ऊपर ऊष्मा और प्रकाश के लिए निर्भर हैं। तो उपग्रह को समझते हैं। उपग्रह क्या होता है? तो यह एक खगोलीय पिंड है जो ग्रहों के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। इन सेम लाइन को आप याद रखिए कि उपग्रह क्या होते हैं, एक खगोलीय पिंड होते हैं जो ग्रहों के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। इनसेट I R S ADUSAT क्या है? मानव निर्मित उपग्रह जो मानव द्वारा धरती की कक्षा में स्थापित किया जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भू आप का क्या अर्थ होता है? पृथ्वी के समान आकार। भू आप का अर्थ होता है पृथ्वी के समान आकार। चलिए आगे बढ़ते हैं। पृथ्वी सूर्य से दूरी के हिसाब से कौन सा ग्रह है? तो पृथ्वी सूर्य से दूरी के हिसाब से तीसरा ग्रह है। आकार में यह पांचवा बड़ा ग्रह है, ठीक है, आकार में पांचवा और दूरी के हिसाब से तीसरा। तो मैं बताता हूँ, सूर्य और पृथ्वी के बीच में एक ग्रह तो पड़ता है बुध। अब दूसरा क्या पड़ता है, अगर आपको पता है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे, ठीक है। हम भी देखना चाहते हैं कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है, ठीक है। एक मैंने बता दिया, अब आप एक मुझे बताएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। पृथ्वी ध्रुवों के पास कैसी है? तो पृथ्वी ध्रुवों के पास थोड़ी चपटी है। पृथ्वी ध्रुवों के पास कैसी है? थोड़ी चपटी है।
एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ दोस्तों कि कई लोगों को लगता है कि यार यूट्यूब के ऊपर फ्री में पढ़ाया जाता है या फ्री में कंटेंट लेके आया जाता है, ठीक है, तो वहाँ पर क्वालिटी या अच्छी कंटेंट नहीं होगा। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि क्या होता है कि फ्री की कोई कीमत नहीं होती है, लेकिन जो लोग अगर संसाधन को और चीज़ों को समझ जाते हैं वो उससे वो कर जाते हैं जो पैसे से भी लोग खरीद कर नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ पर भले आपको एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर फ्री में चीज़ें प्रोवाइड की जा रही हैं, लेकिन आप ये इतना जान लीजिए कि आपको बिल्कुल बेस्ट से बेस्ट, जो कि हमारे कोचिंग इंस्टीट्यूट भी आज की डेट में बहुत मुश्किल से प्रोवाइड कर रहे हैं, वो डेटा आपको दिया जा रहा है, जिससे कि पूर्व में काफ़ी सारे स्टूडेंट क्लियर किए हैं एग्ज़ाम को। तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए और चैनल के साथ जुड़े रहिए और लोगों को जोड़िए, और ताकि ये चैनल भी बड़ा हो और आप भी सीटेट पास करके एक अच्छी टीचिंग की जॉब लेकर के आप भी बड़े हों और चैनल का नाम भी हो और साथ-साथ में आपका नाम भी हो, क्योंकि आपके नाम से ही चैनल का नाम होगा और चैनल के नाम से ही हम दोनों का नाम होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सौरमंडल में अद्भुत ग्रह की संज्ञा किसको दी गई है? सौरमंडल में अद्भुत ग्रह की संज्ञा पृथ्वी को दी गई है। नीला ग्रह किसे कहा जाता है? नीला ग्रह पृथ्वी को कहा जाता है क्योंकि इसकी दो तिहाई सतह पानी से ढका हुआ है। अंतरिक्ष से देखने पर यह नीले रंग का प्रतीत पड़ता है, इसीलिए इसे नीला ग्रह भी कहते हैं, क्योंकि इसकी दो तिहाई जो सतह है वो पानी से ढका हुआ है और जब हम पानी को अंतरिक्ष से देखते हैं तो वो नीले रंग का दिखाई पड़ता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारी पृथ्वी का उपग्रह कौन है? हमारी पृथ्वी का उपग्रह कौन है? चंद्रमा है। कौन है उपग्रह? चंद्रमा, चांद, चंदा मामा। चलिए आगे बढ़ते हैं। चंद्रमा पृथ्वी की परिक्रमा कितने समय में पूरा करता है? तो चंद्रमा पृथ्वी की परिक्रमा 27 दिन वह अपने अक्ष पर 27 दिन में पूरा करता है। यानी कि पृथ्वी की परिक्रमा जो दो तरह की जो घर्षण होती है, यानी कि क्या कहते हैं, एक को कहते हैं परिक्रमा करना घूर्णन, और एक को परिक्रमण, है ना। दो प्रकार की जो गति होती है, एक घूर्णन और दूसरा परिक्रमण। तो चंद्रमा जो है वो अपने अक्ष पर भी 27 दिन में घूमता है और धरती की परिक्रमा भी 27 दिन में करता है, यानी कि उसकी घूर्णन और परिक्रमण प्रक्रिया दोनों 27 दिनों में होती है। इसीलिए धरती से चंद्रमा का केवल ये आधा ही भाग दिखाई देता है, कभी पूरा भाग दिखाई नहीं देता। ये वजह आप जान लीजिए और ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको नोट डाउन करके रख लीजिए डायरी में। ऐसे क्वेश्चन कई बार आए हुए हैं और पूरी पूरी संभावना है कि अगले बार भी आ सकता है। थोड़ा घुमा देगा लेकिन आएगा इसी से रिलेटेड, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं।
आकाश गंगा क्या है? आकाश गंगा को मिल्की वे कहा जाता है। तारों वाले खुले आकाश में एक ओर से दूसरी ओर तक फैली जोड़ी सफ़ेद पट्टी के चमकदार रास्ते को मिल्की वे कहा जाता है। यह आकाश गंगा कहलाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आकाश गंगा का नाम आकाश गंगा कैसे पड़ा? तो प्राचीन भारत में इसकी कल्पना आकाश में प्रकाश की एक बहती नदी से की गई थी, इस प्रकार इसका नाम आकाश गंगा पड़ा। ब्रह्मांड क्या है? लाखों तारों ग्रहों के साथ मिलकर बनी लाखों आकाशगंगा मिलकर ब्रह्मांड का निर्माण करती है, यानी कि लाखों आकाशगंगा मिलकर के ब्रह्मांड का निर्माण करती हैं। तो thank you so much Courseology Hub के साथ जुड़ने के लिए। और जिन लोगों ने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपको लगता है कि यहाँ पर सही काम हो रहा है और सही पढ़ाया जा रहा है तो आप हमें प्रोत्साहन ज़रूर करें। प्रोत्साहन के लिए आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं अपने सुझाव, और इस वीडियो के लिंक को आप अपने सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर अलग-अलग जगह पर शेयर करके पहुंचा सकते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका फ़ायदा मिल सके और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे जुड़ सके। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत। अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.